मोधी सरकार में मूत्पंगी के बाद कड़ा कदम उठाते हुए काले धन पर हमला करते हुए बेनामी संपत्तियों पर शिकंजा कसना शुरू कर दिया है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोधी पहले ही इसक बारे में इशारा कर चुके हैं। इस दिशा में कदम बढ़ाते हुए आएकर विभाग में नए बेनामी लेंदिन कानून के तहट 230 सेकंड अधिक मामले दर्ज किये हैं। इसके अलावा विभाग में देश भर में 55 करोर से ज्यादा कीमत की संपत्ती भी कोर्प की है। सरकार ने बेनामी संपत्ती लेंदिन कानून 1 नवंबर को लागू कर दिया था। इस कानून का उल्लंगन करने पर भारी जुर्माने और 7 साल तक की जेल की सजा का प्रावधान है। बीटी ए के रिपोर्ट के अनुसार आयकर विभा। गर ने इस साल फरवरी के मध्य तक इस कानून के तहट 235 मामल दर्ज किये हैं। 140 मामले में संपत्ती की कुर्की के लिए कारण बताव नोटिस शोकॉज नोटिस जारी किये गए हैं। इन मामलों में 200 करोर रुपे की संपत्ती शामिल है।